नमस्कार दोस्तों, ब्लोगर डीके में आपका बहुत सोगत है, अगर आप हैं सोखीन पहाड़ों पे चड़ने के और आपको बहुत ही अच्छा लगता है पहाड़ों पे चड़ना, तो आप एक बार पारसनात ज़रूर बदाने, एक सिद्धित छेत्र भी है और एक की व्यापकता भी है, अगर समेध सिखर जी के बारे में बात करें, तो यह जारकर राज में सीथ हैं, एक ब्रापक पहाड़ियां हैं, जो जेन धर्म के मानने वालों के लिए एक प्रसित तिर्ध स्थान है, राज जारकर में सीथ होने के कारण या ग्रेडी जीले में हैं, धामिक माननताओं के अगर बात करें तो जेन धर्मसास्तों के अनुसार, जेन धर्म के 24 में से 20 तिर्धन करों और उनके संदों वे मुनियों ने यहां मौच्छ की प्राप्ति की, इसलिए यह सिद्ध छेत कहलाता हैं, विसेस्ताओं की अगर चर्चा करें, तो जेन धर्मस जास्तों में लिखा है कि जो अपने जीवन काल में समेद सिखर तेज की एक बाद यात्रा करने पर मिर्थि के बाद वेक्ति को पसू, योनी और नर्क की प्राप्ति नहीं होगी, बहुत ही बरी पहारियों में से एक पारसनात जी की पहाड़ी भोगोलिक जिस्टिकों से देखे, तो यहाँ जारखन के पत परदेश में से एक है, यहाँ पर बड़े धमसालाई, मंदीरे, स्थापित हैं, और पहाड़ों पर चर्णने के लिए आपके पास दोर्व से तीन रास्ते हैं, आप पैदर चल सकते ह अगर आप पैदर चले तो आपको 11 किलोमेटर की दोरी चर्णी होगी और 11 किलोमेटर उतर ना पुड़ेगा, उसके उपरा आप मोटर सैकल का भी सहारा नहीं सकते हैं, एवाँ कुछ लोग दोर्यों पे भी बैट की जाते हैं, जैन धर्ब से सम्बंदर